Today on San Kustom Garage. एक ऐसी कार जो कि तकरीबन 50 सालों से इंडिया की शान रही है। The iconic Hindustan Ambassador. Hello guys and welcome back to San Kustom Garage once again. So दोस्तों, हमारे आज के इस नए वीडियो में अपलोड करने वाले हैं एक बहुत ही यूनिक कस्टम कार जो कि हमने बस कुछ महीने पहले तैयार किया था। ये कार एक्चुअली हमने बनाया नहीं है, ये मैंने खरीदा था। 132 स्केल की मॉडल था और ये कार है सेंसी कंपनी की Hindustan Ambassador, लेकिन कोई नॉर्मल एम्बेसडर नहीं, पूरी तरह से मॉडिफाई किया गया है San Kustom Garage के खुद का स्टाइल में। सो, क्या आप इस कार को देखने के लिए तैयार हो? ओके, इस कार बस आने ही वाला है। 1 2 एंड 3। The fully customized Hindustan Ambassador from Shinsei. ये देखिए, new wheels, new bumpers, black detailing, यहां तक कि आइकॉनिक रेड सायरन भी। सबसे पहले कि मैं आप लोग इस कार के बारे में और इंफॉर्मेशन बताऊं, चलिए कार का एक छोटा सा रिव्यू ले लेते हैं। हाँ, Hindustan Ambassador एक इंडियन आइकॉन है जिसकी प्रोडक्शन सबसे पहले 1958 में शुरू हुआ था। यह कार कंप्लीटली बेस्ड थी मॉरिस ऑक्सफोर्ड सीरीज 3 मॉडल पे, जिसकी production British car company Morris ने 1956 से 1959 के बीच में किया था। यह कार तकरीबन 50 सालों से इंडिया की शान रही है, लेकिन 2014 में आकर इस कार का प्रोडक्शन बंद कर दिया गया और बस रिसेंटली हिंदुस्तान मोटर्स की पूरा कंपनी भी पीजीओ ने खरीद लिया, लेकिन उसके बावजूद भी ये कार इंडिया की आइकॉन है और आइकॉन रहेगा भी। सो, ये था कार का एक छोटा सा रिव्यू। ये रिव्यू इतना लंबा तो नहीं था, लेकिन एटलीस्ट मैंने आपको बता दी कि कार एक्चुअली में कैसी दिखती है। तो अभी वक्त हो गया आप लोगों को इस कार के सारे मॉडिफिकेशन के बारे में बताने का। सो, ये कार मैंने तकरीबन 2 साल पहले खरीदा था और जब मैंने कार खरीदा था तभी कार ऐसी नहीं दिखती थी, वेल ऐसा आधा भी नहीं दिखता था, बस एक नॉर्मल रेगुलर एम्बेसडर था जिसे सिंसी कंपनी ने बनाया था। मैंने ये कार बहुत ही कम दाम में खरीदा था, तकरीबन सिर्फ 100 रुपये में खरीदा था, क्योंकि मैंने इसे होलसेल मार्केट से लाया था। हालांकि इसके ओरिजिनल प्राइस 100 रुपये नहीं है, उससे काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन होलसेल मार्केट से लाने की वजह से इसका प्राइस मुझे थोड़ा कम पड़ा था। सो अभी वक्त है आप लोगों को सारे मॉडिफिकेशन के बारे में बताने का। तो सबसे पहले बारी आती है कार की फ्रंट एंड की। अगर फ्रंट एंड की बात करें तो फ्रंट एंड में आप लोगों को देखने को मिलेगा नया बम्पर जो कि एक्चुअली में सेंटी टॉयज की मॉडल से लिया गया है। ये कार वैसे तो सिंसी कंपनी का है, लेकिन ज़्यादातर पार्ट्स ही मैंने सेंटी मॉडल से लिया है, क्योंकि सेंटी और सिंसी दोनों कंपनी की एम्बेसडर ही ऑलमोस्ट सेम साइज की है, तो इसलिए एक दूसरे की पार्ट्स में आसानी से फिट हो जाती है। हालांकि ये बम्पर क्रोम थी, लेकिन मैंने इसे ब्लैक कलर में रीपेंट कर दिया, क्योंकि मैं कार को एक क्लासी लेकिन साथ में थोड़ी बहुत मॉडर्न लुक भी देना चाहता था। ये लाइसेंस प्लेट जो कि एक रैंडम प्लेट है, जो कि मैंने बस ऐसे ही सोच के निकाला है। ग्रिल में कोई मॉडिफिकेशन नहीं है, ग्रिल जैसा था अभी ऐसा ही है। हालांकि ग्रिल में आप लोगों को कुछ बॉर्डरिंग नजर आएगा, ये ब्लैक बॉर्डरिंग दिख सकते हैं, जिसकी वजह से ग्रिल ज़्यादा बेटर दिख रही है, स्मूथ दिख रही है। और हाँ, हेडलाइट्स के ऊपर में भी ये ब्लैक डिटेलिंग आप देख सकते हैं।
और इंडिकेटर्स को ब्लैक कलर में पेंट कर दिया गया है, जिसकी वजह से कार देखने में सामने से काफ़ी कूल दिख रही है। सो नेक्स्ट बारी आती है कार की साइड प्रोफ़ाइल की। अगर साइड प्रोफ़ाइल की बात करें तो साइड प्रोफ़ाइल में आप लोगों को देखने को मिलेगा Mini Cooper से इंस्पायर्ड हुई black window pillars. Generally Ambassador में इस तरह की पिलर्स बहुत ही कम देखने को मिलती है। कुछ लोग ऐसे चीज़ें बस मॉडिफिकेशन के ज़रिए से ही करते हैं और वही चीज़ मैंने नोटिस करके कार को इस तरह से डिज़ाइन किया है। ये चीज़ जो कि एक्चुअली में Mini Cooper से इंस्पायर्ड है, क्योंकि ये चीज़ सबसे पहले Mini Cooper में ही देखने को मिलता था। ब्लैक विंडो पिलर्स की वजह से साइड से कार दिखने में काफ़ी कूल दिख रही है, मॉडर्न दिख रही है, लेकिन इसकी ओरिजिनल लुक पूरी तरह से मेंटेन भी है। अगर व्हील्स की बात करें तो ये नया व्हील्स है जो कि एक्चुअली मैंने एक दूसरे हाई क्वालिटी स्केल मॉडल से निकाला है। ये व्हील्स एक्चुअली में मैंने एक सेवी कॉर्वेट की स्केल मॉडल से लिया था। उस कॉर्वेट में मैंने व्हील्स रिप्लेसमेंट किया था और उसकी पुरानी व्हील्स बस ऐसे ही पड़ा हुआ था और मैंने उन व्हील्स को इस कार में इस्तेमाल कर दिया और इस कार के साथ ये बिल्कुल अच्छी तरह से मैच भी कर रही है। सो नेक्स्ट बारी आती है कार की रियर एंड की। अगर रियर एंड की बात करें तो रियर एंड में आप लोगों को देखने को मिलेगा modern licence plate. Generally Ambassador में इस तरह की लाइसेंस प्लेट देखने को नहीं मिलती है। एम्बेसडर में वो स्क्वायर टाइप की पुरानी डिज़ाइन की लाइसेंस प्लेट होती है, जो कि मुझे कुछ खास पसंद नहीं है और मैं चाहता था कि कार देखने में थोड़ी मॉडर्न दिखे, इसलिए मैंने इस पर मॉडर्न स्टाइल के रेक्टेंगुलर लाइसेंस प्लेट लगा दिया है, जिसके वजह से कार पीछे से काफ़ी मॉडर्न दिख रही है। और सामने के बम्पर की तरह ही पीछे के बम्पर भी सेंटी टॉयस मॉडल का ही है और इसे भी ब्लैक ब्लैक कलर में पेंट कर दिया गया है, जिसकी वजह से कार पीछे से भी काफ़ी मॉडर्न दिख रही है। और सामने की इंडिकेटर्स की तरह टेल लाइट भी ब्लैक कलर में पेंट कर दिया गया है, जिसकी वजह से कार पीछे से कमाल की और यूनिक दिख रही है। सिर्फ़ एक ही चीज़ फ़िलहाल कार में वेल मिसिंग है और वो है कार का विंडोज़। ये देख सकते कि कार में कोई विंडोज़ नहीं है, क्योंकि एक्चुअली में कार का तो ओरिजिनल विंडोज़ था, वो विंडोज़ पर उनका शेप इतना करेक्ट नहीं था और इसलिए मैंने वो विंडोज़ निकाल दिया। कार में नया विंडोज़ में लगाने की सोच रहा था, लेकिन मुझे वक्त नहीं मिला, जिसकी वजह से कार में अभी तक विंडोज़ ही नहीं है, लेकिन विंडोज़ का काम जल्दी हो जाएगा। और हाँ, अगर इस सायरन की बात करें तो मैं इस कार को थोड़ी बहुत वीआईपी कार का लुक भी देना चाहता था और इसलिए कार के ऊपर एक कस्टम सायरन फिट किया गया। ये सायरन एक्चुअल में ओरिजिनली सायरन नहीं था, ये एक्चुअल में एक एरोप्लेन की स्केल मॉडल से लिया गया है। एरोप्लेन में ये लगी हुई थी और ये एक्चुअली में उस एरोप्लेन में ये तो लाइट के हिसाब से लगाया गया था, लेकिन मैंने वो लाइट निकाल दिया और इस कार में सायरन की तरह इस्तेमाल कर दिया और इस इन सायरन की वजह से कार दिखने में थोड़ी बहुत वीआईपी कार जैसी भी दिख रही है। ये डिटेल्स मैं साउंड रिमूव कर सकता था, लेकिन मैं कार को वैसे भी मॉडर्न लुक चाहता था और इसलिए मैंने साइड में ये डिटेल्स रहने दिया। इंटीरियर में कोई ज़्यादा मॉडिफिकेशन डन नहीं हुआ, इवन इंटीरियर में कुछ हुआ ही नहीं है। मैंने कहा जैसे कही जाता इंटीरियर अभी बिल्कुल वैसा ही है, लेकिन इंटीरियर का काम भी मैं बाद में करने की सोच रहा हूँ, लेकिन अभी नहीं, फ्यूचर में अगर इंटीरियर को ब्लैक कलर में पेंट करेंगे तो इंटीरियर थोड़ा और बेटर दिखेगा। लेकिन जो भी हो, ये मॉडिफिकेशन इस कार को पहले से कई गुना ज़्यादा बेटर दिखा रहा है। सो वक्त हो गया इस वीडियो को एंड करने का। मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको ये कार पसंद आया होगा, क्योंकि जो कुछ भी मॉडिफिकेशन आप देख रहे हैं ये सब देखने में आसान लगती है, लेकिन इन्हें करने में काफ़ी मुश्किल होती है। ऑफकोर्स ये कार मुझे तैयार करने में तकरीबन दो दिन का वक्त लगा था, ऑफकोर्स, क्योंकि इस तरह की चीज़ें छोटी छोटी करके इन सब चीज़ों को डिटेलिंग को बनाना कोई आसान काम नहीं है और ऐसे चीज़ें देखने में जितना आसान नहीं है उतने करने में उतना आसान नहीं होती है। सो वक्त हो गया इस वीडियो को एंड करने का। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको कार पसंद आया होगा। फिर मुलाकात होगी मेरी एक और नई वीडियो में, जिस तरह से मैं आपको ऐसे ही और भी कमाल की स्केल मॉडल्स दिखाने की कोशिश करूंगा। लेकिन तब तक अगर आपको ये वीडियो सच में पसंद आया then don't forget to like, Comment, share and subscribe to my channel and also click the bell icon so you will get notification every day. And thank you very much for watching my video. Thank you very much.